आज मैं चल रही हूँ काजू कतली बनाने के लिए। तो कैसे बनाई जाएगी आपको दिखा रही हूँ बना करके। और इतनी परफेक्ट बनी है कि बस पूछो नहीं, मेहमान आने पे तुरंत बना के खिला सकते हैं, पेश कर सकते हैं। बाज़ार से, मार्केट से लाने में बहुत सस्ती पड़ती है और घर में ये फटाफट 10 से 15 मिनट में तैयार हो जाती है मिठाई ताज़ी। बनाए मेहमान के आगे पेश करें। इतनी मस्त बनी है काजू कतली और कम पैसों में कि बस पूछो नहीं। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छी बनी है। और आप लोग इसी प्रकार से बनाएँ। अगर वीडियो हमारी नहीं देखने के लिए नए लोग हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और ये मैंने काजू कुछ लिए हैं, फ्रेश काजू हैं, ये करीब 200 ग्राम लगभग ये मैं आज बना रही, दिखा रही हूँ। और ये देखना मैं पीसने चल रही हूँ, बहुत ही परफेक्ट पीसूँगी, बिल्कुल ही महीन बारीक पीसना है काजू को, दरदरा बिल्कुल नहीं, बिल्कुल पाउडर जैसा पीसना है, बिल्कुल ही बारीक। तो ये मैं चल रही हूँ अब चाशनी बनाने के लिए इसको। अब ये चाशनी करीब एक कप मैंने डाल दी है चीनी और अभी करीब पौना कप और डालूँगी, तो ये पौने दो कप चीनी हो जाएगी हमारी। तो ये मैं चल रही हूँ उसको चाशनी, थोड़ा सा पानी इसमें डाला जाएगा, करीब दो से तीन चम्मच पानी डलेगा। और चल रही हूँ बस इसको चाशनी के लिए। उसको चाशनी हमारी परफेक्ट तैयार हो चुकी है। एक सौ दो मिनट लगते हैं, चाशनी यूँ ही बन जाती है बहुत जल्दी। तो ये देखना मुझको एक तार की चाशनी बनानी है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ तार, ये रही हमारे एक तार की चाशनी तैयार हो चुकी है। और अब गैस को बंद कर दिया है, उसको घी से ग्रीस कर रही हूँ कैंटीन को। तो ये घी घी लगा देती हूँ पूरे बर्तन में। तो अब इसको चल रही हूँ पहले अब कढ़ाई उतार करके और चल रही हूँ इसको मिलाने के लिए। जो मैंने पीस के बाद काजू रखे थे वो काजू सारे मिक्स करूँगी। अब कढ़ाई को भी मुझको नीचे ही उतार लेना है, गैस को तो हमने पहले ही बंद कर दिया था। तो इसको जितना चलाते रहोगे उतने ये परफेक्ट डो जो हमारा अच्छा टाइट होता रहेगा, बर्फ़ी की को जमने के रूप में आ जाएगा। तो इसको मुझे चलाते रहना है, चलाते रहना। देखो कलर भी चेंज हो गया है। तो इस प्रकार से मुझको पाँच से छः मिनट तक चला के रखना है। तो ये टाइट होती जाएगी, जितना चलाएंगे उतने ये टाइट हो जाएगी। तो इस स्टेज पर टाइट हो चुकी है, मैं चल रही हूँ उसको निकालने के लिए बर्तन में। तो जिसमें जो मैंने घी लगा के रखा था उसमें पलट ले रही हूँ सारी और इसको सारा इसको फैला देना है अच्छी तरीके से। ये देखिए पूरा मैंने फैला दिया अच्छी तरीके से। और इस पे चल रही हूँ चांदी का वरक, कुछ इसको डेकोरेट करूँगी चांदी के वरक से, क्योंकि हम पे ज़्यादा कुछ और नहीं मुझको तो बस ये जो काजू कतली होती है ना तो बस चांदी वरक से भर भर के लगाओ खूब काजू कतली में ये चांदी के वरक, जब भी ये बर्फ़ी नज़र आती है काजू कतली देखने में मस्त लगती है। तो हम पे ज़्यादा है नहीं तो कुछ ही कम है तो मैं थोड़े ही लगा दे रही हूँ। वैसे तो मुझको भर भर के ज़्यादा लगाने थे एक तरफ़ से पूरे तो ये मैंने थोड़े थे तो मैंने पाँच ही लगा दिए और चल रही हूँ उसको कतली करने के लिए। तो ये ये मैं दे रही हूँ, कतली का, काट रही हूँ काजू कतली। और इसको देखो मैं अच्छी प्रकार से काट रही हूँ। ये एक करीब पाँच से दस मिनट तक बाहर में रखूँगी, फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखूँगी। बाहर रखते ही फ़ौरन ये कतलियाँ तैयार हो जाती हैं ये काजू कतली। और मैं अभी बस काट के तुरंत ही पाँच से दस मिनट तक बाहर रख देती हूँ हवा में। तो यूँ ही तैयार हो जाएँगी, आपको निकाल के दिखाऊँगी। तो ये मैं काट के पहले कतले निकाल के दिखा रही हूँ। तो ये परफेक्ट हमारी बहुत ही कम पैसे में तैयार की गई है ये बर्फ़ी हमारी काजू कतली। और आप लोग भी इसी प्रकार से बनाएँ, खिलाएँ बच्चों को। और वीडियो देखने के लिए आप लोग नए हैं तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और देखना मैं आपको दिखला रही हूँ, इतनी परफेक्ट ये दस मिनट मैंने छोड़ दिया यूँ ही कतले काट के। और ये हमारी फ़ौरन ये तैयार हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे हैं, मैं आपको दिखाऊँगी। इतना अच्छा साइज़ बहुत पतले ही बने हैं। और ये जो काजू कतली होती तो बारीक ही, महीन पतली ही काटी जाती है। आम मिठाई के जैसे इसका साइज़ नहीं रहता है, पतली ही रहती है। और बहुत ही बढ़िया बनी है, बस दो चीज़ों से तैयार की जाती है काजू कतली। इतनी बढ़िया बनी, मेहमान आने पर तुरंत बनाएँ और खिलाएँ। इतनी मस्त है कि बस पूछो नहीं। और आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें वीडियो को देख करके। और अगर नहीं, अगर अच्छी लगे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और वैसे एक बार मेरे कहने से ज़रूर बनाएँ वीडियो को, लाइक करें, शेयर करें।